Good morning all of you. आज मैं एक राष्ट्रवाद और राष्ट्रीयता से भरी हुई बातें आपसे करूँगा। श्री राज कपूर भाई का जो श्री 420 फ़िल्म का गाना जो राष्ट्रीयता को समर्पित, मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पर लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। बिल्कुल भाई राज कपूर की बात में दम था कि क्या जापानी पहन रखा है, क्या इंग्लिशतानी पहन रखा है, क्या रूसी पहन रखा, परंतु अंदर से जो दिल है वो हिंदुस्तानी है। आज भारत में दो तरह के भारतीय रह रहे हैं, कुछ का दिल है हिंदुस्तानी और कुछ का है बरतानी। इंग्लिशतानी वो ठीक कहा था, यानी बार बार उस समय ठीक है, उन्होंने कहने का भाव ये गाने में बताया था कि भाई लोग जो मॉडर्न लोग हो रहे थे इंडिया में, जो पढ़े लिखे लोग मान रहे थे, इंग्लिश पढ़े हुए अपने को मान रहे थे, वो लोग हमारा परिधान छोड़ते जा रहे थे। मैं आज ये कहना चाहता हूँ, धोती का चलन गया, धीरे धीरे साड़ी का गया, लोगों की दाढ़ी और मूछें रखने का चलन गया। आज हर संप्रदाय के लोग क्लीन शेवर बढ़ रहे हैं। तो वो पहनावे की बातें अच्छी हैं, पर आज हमारे सामने बहुत बड़ी बात है कि देश को आगे ले जाने के लिए, परिवार को आगे ले जाने के लिए, गाँव को आगे ले जाने के लिए, प्रदेश को आगे ले जाने के लिए मानसिक समझ और भाव को देखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ बहुत बड़ी संख्या में जैसे फ़िल्म में को कूली का रोल अदा करता है बहुत बड़ा कलाकार, वही बात भारतीय राजनीति में बहुत बड़ा अखाड़ा बना पड़ा है। भारतीय प्रशासन, हमारा चैनल शुरू करा शासक और प्रशासकों को ज्ञान भी देगा और नए शासक और प्रशासक जैसे विदेशी आक्रांता ये सोचकर हमला करने के लिए दौड़ते थे कि वहाँ कमज़ोर शासक बैठे, मजबूत शासक की तरफ विदेशी आक्रांता नहीं आ सकता, ये बात तय थी और इसलिए बार बार आई। कब सिकंदर हुआ था, कब अहमद शाह अब्दाली हुआ था, दोनों के बीच में बहुत हज़ारों सालों का अंतर है। आज भी हमें देखना होगा कि लोग अपने बच्चे विदेशों में पढ़ा रहे हैं और भारत माता की शिक्षा को महान बता रहे हैं, भारत को महान बता रहे हैं, इलाज विदेशों में करवा रहे हैं। क्या नौबत आ गई? इतने चिकित्सा महाविद्यालय, इतने चिकित्सा विश्वविद्यालय, मेडिकल कॉलेजेस, मेडिकल यूनिवर्सिटीज, कौन सा उपकरण खरीद कर लाना है? क्यों जा रहे हैं वो लोग बाहर? बहुत सोचने का विषय है। बाहर काम से जाना हमें पता है, सरकार के नुमाइंदे बाहर जाते हैं रक्षा समझौतों के लिए, राजनीतिक समझौतों के लिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाहर ही नहीं जाए, हर देश में राजदूत के रूप में वहाँ की दूतावास में सेवाएँ देने के लिए ये कोई विषय नहीं है। बाहर जाने का मतलब कि लोग किसी उद्देश्य से नहीं जाएँ। बात सबसे बड़ी ये हो रही है कि यहाँ की कलाकारी कर कर और बड़ा धन अर्जित कर कर भारी मात्रा में लोग विदेशों में निवेश कर रहे हैं। दादा भाई नौरोजी की ड्रेन थ्योरी याद आ रही है और एक प्रकार से हमारा मनोबल भी तोड़ रहे हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा, भारत माता उनके दिलों में बसे, मुँह पर नहीं, ये सबसे बड़ी बात आ गई। राम राम जपना, पराया माल अपना, मुँह में मुँह में राम, बगल में छुरी, ये पुरानी कहावत है भैया, विश्वास मत खो देना। आज न्यायपालिका, कार्यपालिका और विधायिका और बुरी तरह जनता हमले कर रही है। कल जब मैंने पढ़ा सुबह सुबह बड़ा दुख पहुंचा। भारतीय जो न्याय का जो प्रधान माना जाता है, सबसे बड़ा पद है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। और बोबड़े के बारे में जो ऐसी बातें सुनी मैंने वकील लॉबी की, और वो लोग भी दबे मन से भाई पता नहीं क्या होगा। पहले गोगोई परिचरित्रहीनता के आरोपों का सामना कर चुका है और मैं कहना नहीं चाहता कि वो क्या था, उस लोगों किन लोगों ने उसको मनोनीत भी कर दिया, उस व्यक्तित्व को यहाँ लाकर राज्यसभा बैठाई इन्होंने भी इसको। और ये कल बोबड़े की बात आई, ये गुजरात उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश की बात आई। वास्तव में उसका फैसला एक बहुत ही घिनौनी हरकत से कम नहीं था। मैं कह रहा हूँ अगर भारतीय महिलाओं को अगर वो महिला सुप्रत कर दी जाए तो शायद उसको वो जूतों से पीट डालेंगे। मैं ये बात सच्चाई कर रहा हूँ। पता नहीं कानून पहले अंग्रेज़ों ने बनाकर और भारतीय आवाज़ दबाई जाती थी। मैं ये कह रहा हूँ कि जिस महिला न्यायाधीश ने फैसला दिया है पोस्को के मामले में, बच्चों के साथ संगीन अपराध के मामले में उसने घिनौनी हरकत जो की है, किसी को बचाने का जो प्रयास किया है, वो मैं कह रहा हूँ जज नहीं उसे तो स्वीपर बनाना चाहिए सड़कों पर झाड़ू देकर, और आजीवन बनाना चाहिए। इसका मतलब ये भी नहीं है ये बड़ी बड़ी बात बनाने वाले कि कुछ भी कह दे, कुछ कैसे कह दे। एक गरिमा है हर पद पर बैठे व्यक्ति की, एक सीमा है। आज हमें इन लोगों को फ्री हैंड नहीं छोड़ना पड़ेगा। फ्री हैंड छोड़ दिए तो हमें तबाह कर देंगे। ये मौज मस्ती और पैसे की दौलत में डूबे हुए हैं। क्या भूल गए हरियाणा उच्च न्यायालय की न्यायाधीशा को कितनी बड़ी राशि को पहुंचाते हुए और उस पर मुकदमा दर्ज किया गया था? क्या हुआ? क्या सुनीता कांड, जिसको सबसे अव्वल उच्च न्यायिक सेवा में रखा गया और रजिस्ट्रार जो खुद एक न्यायाधीश के पद पर नियुक्त व्यक्ति था, टाइटल्ड शर्मा था, पूरा नाम याद नहीं उस भाई का, सॉरी मैं किसी समुदाय से संबंध नहीं जोड़ना चाहता, बाकी जो भी उसका नाम था रजिस्ट्रार पंजाब हरियाणा कोर्ट, उससे एक हज़ार बात बार उस कैंडिडेट से उसको बात करना पाया गया। कहाँ सोए हुए आप?
मैं आह्वान करता हूँ युवाओं से, नौजवानों से कि आप बिकाऊ कलमों की न सुने, उन टुच्चे लोगों की न सुने जो जलेबी खाकर महान कह देते हैं। इन्होंने तो महान अकबर को भी कहा है, जिसने बैरम खां की पत्नी से अपनी राजमाता, अपनी राज माता, गुरु माता से विवाह कर लिया था। ये तो उसको मान करें। ये तो जलेबी खाते हैं, पाँच किलो टॉप का लिख देते हैं। गाय कैसे हैं ये अपने जो नचुआ हैं यहाँ लेखक, इनकी महानता छोड़िए आप। आप ही देखिए, मैं बिल्कुल कहना चाहता हूँ, आज भी अगर सुभाष चंद्र बोस जी और भगत सिंह जी, चंद्रशेखर जी की और राम प्रसाद बिस्मिल जी की अगर कोई आलोचना का प्रयास भी करे कोई दुष्ट, जनता उसको अंडों से उसके सिर को फोड़ेगी। प्रयास करके देख लीजिएगा। मैं भारतीय शासक और प्रशासकों से आह्वान करता हूँ, चरित्रवान, बलवान, विद्वान और ईमानदार बने। भाषण नहीं, मीडिया ना खरीदें, चैनल ना खरीदें, जनता का मन खरीदें। और मन कैसे खरीदा जाएगा? अच्छे कर्म कर कर। डंडे के बल पर कि आप न्यायाधीश के खिलाफ ये नहीं कह सकते, न्यायपालिका के खिलाफ ये नहीं कह सकते, कार्यपालिका के खिलाफ नहीं कह सकते। क्या झगड़ा था जगन और रमन का, कहाँ गया वो झगड़ा आज? लोगों चर्चा सामने आना चाहिए था। हम अनपढ़ नहीं हैं, हम कोरे मूर्ख नहीं हैं, और न जगन से कम जानते हैं न रमन से कम जानते हैं। जगन ने कार्रवाई की रमन की बेटी की ज़मीन संबंधी मामले को लेकर, क्योंकि उसके पास कार्यपालिका की शक्ति थी। ये लोग धन कमाने ढेर सारे इधर उधर के काम करते हैं। रमन के पास न्यायिक शक्ति थी, उसने उसका प्रयोग कर दिया। चिल्ला उठे, हमें क्या मिला? अगर युद्ध था तो युद्ध की तह तक जाना चाहिए था, पता लगना चाहिए था दोषी कौन है, जगन या रमन। कहाँ गई वो बात? क्यों दबा रहे हैं उस बात को इतनी जोर जोर चिल्ला? कहाँ इनका मीडिया? न्यायपालिका चौथा स्तंभ ये बनेगा, न्यायपालिका चौथा स्तंभ। और मैं आह्वान करता हूँ भारतीय लोगों से और विदेशी पर्यवेक्षकों से भी जो देख रहे हैं और सुन रहे हैं हमें, हमारे जो बुद्धिजीवी लोग हैं, वो किसी देश में बैठे लोग हों, हमें सुन जरूर रहे हैं। हम भी जो अच्छे अब्राहम लिंकन जी जो हैं लोकतंत्र की उनकी परिभाषा वो बार बार दोहराते हैं। अगर कोई संत व्यक्ति, कोई अच्छा सामाजिक व्यक्ति अगर विश्व में भी कोई बैठा, अच्छी सोच का व्यक्ति, बनावटी नहीं, किसी की कलम से लिखा हुआ नहीं, किसी का कहा हुआ नहीं, मैं कह रहा हूँ जनता, जन आवाज़, मास वॉइस सबसे बड़ी होती है। आज भी हमारे ऐसे नेताओं की भीड़ है, रही है पहले, उनकी आलोचना लोग सुनना पसंद है नहीं भाई, उसने अपने लिए कुछ नहीं किया। जो व्यक्ति चोर और चरित्र नहीं है उसकी आलोचना करना इतना आसान नहीं है। जो व्यक्ति बहन बेटी को दूर उनकी सीमा और परिधियों बैठाता है अपने से दूर, वो संत और वो व्यक्ति कभी आलोचना शिकार होता ही नहीं।
निश्चित रूप से जो भारतीय मर्यादाओं को जानता है, अगर चरित्र की परिभाषा किसी को सीखनी तो भारतीय संस्कृति को के वाहक बनना पड़ेगा। अगर विदेशी संस्कृति तो व्यवस्था ही नहीं है, चरित्र की चरित्रहीनता अलाउड है। हमारे यहाँ गैर के साथ किसी गाड़ी में बैठकर जाना किसी भी बहन बेटी का वर्जित है, और वो लोग खुलापन रहना जाना सब अलाउड है। तो हमें विदेशी संस्कृति तो फिर चर्चा क्यों कर रहे हैं यहाँ? इसलिए मैं कह रहा हूँ अमेरिकन मेड इंडियन जो हैं, मैं पहले बोला अमेरिकन मेड इंडियन हमारे संसद में बैठते हैं बहुत से ये ऐसी हरकतें करते हैं, सांसद हैं, इनको माननीय तो फिर मैं तो क्या कहूँ, भारतीय संसद में बैठने वाले जनता निर्वाचित कर दिया और संविधान इजाज़त दे रहा है। इन भाइयों को मैं सबसे बड़ी बात ये कहता हूँ, बहुत सौ को हिंदी नहीं आती, बहुत सौ को यहीं उत्तर भारत से गए हैं। आप भाई इनसे भैया एक घंटे बुलवा दो, स्टेज पर बीस मिनट ढंग से बुलवा दो भारतीय राजनीति पर ही। क्यों? ये अमेरिकन मेड इंडियन है, ये अपने काले पशु रोड पर घूम रहे हैं, ऐसे अमेरिकन मेड इंडियन बहुत बड़ी संख्या में यहाँ। उनको भारतीय समाज, जो व्यक्ति भारतीय संस्कृति को नहीं जानता वो व्यक्ति चरित्रवानता को उसे पता नहीं है, क्योंकि वहाँ सारी व्यवस्था अलग प्रकार की। मैं कुछ चैनल में सभी तरह के छोटे बड़े बच्चे देखते हैं, जैसे मैं अपने शब्दों को बहुत ही संतुलित रखने का प्रयास करूँगा। मैं कह रहा हूँ कि वहाँ की व्यवस्था बिल्कुल खुलापन है, हर तरह से, पहनने में, खाने में, रहने में, सब तरह की बातों में सभी बात आ गई ए टू जेड। पर हमारे यहाँ खुलापन नहीं है, हमारे बंदिशें हैं। हमारा समाज ये बताता है कि ये अलाउड है, ये नॉट अलाउड है, ढेर सारी बातें। समाज की परिभाषा को जो समझ लिया वही व्यक्ति यहाँ इज्जतदार और रसूखदार और चरित्रवान है। जो ये कहे नहीं, अरे अंग्रेज अमेरिका की कल्चर भारत में नहीं लग सकती। वो मैं श्री चार सौ बीस और राजकपूर भाई की फिल्म से इसलिए चला था कि वो जूता और पतलून और टोपी वाली बात तो चल गई थी हमारे यहाँ, पर वह भाव और ये धन विदेशों में ले ली जाएगी, यहाँ से जो है ना नियोजित होकर कि वो शिक्षा के बहाने को स्वास्थ्य के बहाने सब वहाँ धन लगा पड़ा, ये लेके जा रहे हैं। अभी हमारे यहाँ कह रहे हैं जो विदेशी निवेश आ रहा, मॉरिशस से आ रहा एक छोटा टापू भैया, बहुत छोटा टापू, एक जिले जितना का। तो ये क्या कर रहे हैं, मैं इनसे निवेदन करता हूँ कि पहले बी इंडियन बाई इंडियन, पहले अपने दिल और दिमाग से। मेरा इन भाइयों से विशेष निवेदन है, भाषणों से नहीं, भाषण को बहुत सिखा देते हैं, ट्रेनिंग आती है बाहर नचुए पने किस टाइप से, ये कि भाई इस टाइप से बोलना तेरे को, जैसे फिल्म में बताया था ना, कुली का रोल अदा करता है एक खरबपति आदमी, अरबपति नहीं खरबपति, कभी किसान का रोल अदा करता है, कभी कुली का रोल अदा करता है, ये चलता रहता है। ये तमाशाबाजी चलती रहेंगी। जनता तमाशा वो सिर्फ इतना समझे, स्टेज पर अगर कोई नाटक कर रहा हो तो ये माने कि ये हनुमान जी नहीं है, ये हनुमान जी का रामलीला में नाटक कर रहा है, ये वही है जो सुबह रेडी पर सब्जी बेच रहा था। वो वो जो है वो मादा, वही मादा है ये जो सुबह रेडी पर सब्जी बेच रहा था और रात को रामलीला में हनुमान जी का नाटक कर रहा था। तो हनुमान जी का नाटक करने वाले करें, अच्छी बात है उस देवता का कुछ समय के लिए रूप धारण करके और दिखा रहे हैं, पर भैया अपना ओरिजिनल चेहरा जो बनाए रखे और आप मैं ये कह, कहने जा रहा हूँ कि हमारे बिल्कुल ये श्री राम जी हुए हैं देश पर, और श्री राम जी का कई लोग तो अन्य रूप में भी अपने लाभ लेने के लिए नाम लेते हैं। मैं उन साथियों से कहता हूँ, राम राज्य मैथिली शरण गुप्त जी ने कहा था, मैं नहीं स्वर्ग का संदेश लाया, इसी धरा को स्वर्ग बनाने आया। आज मैं यही बता रहा हूँ, चैनल का मुख्य जो लक्ष्य है वो इस धरा को स्वर्ग बनाना है। शिक्षा और रोज़गार की बातें, पेंशन की बातें हमने बिल्कुल उठा रखी हैं। चैनल जब तक जिंदा रहेगा और चैनल के वक्ता तब तक जिंदे रहेंगे, तब तक ये लड़ाई भारत में जारी रहेगी। और हमें किसी से इस मामले में पहले बता दिया गया कि निःशुल्क सेवा है और ये जारी रहेगी। कहीं भी कभी नज़र आए आप चैनल के माध्यम से बताना, हम उस चीज़ को दूर करेंगे और शिक्षा और अच्छी बातें प्रसारित करने का प्रयास आज है नहीं, एक लाख वीडियो डालना। बच्चों को बता देना चाहता हूँ, बच्चों आपको किसी विश्वविद्यालय स्कूल की ज़रूरत नहीं होगी, यही चैनल आपको मुफ्त शिक्षा देगा। सिर्फ सुनो बेटा, और अच्छी बात है वो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें पूछो, आपको हर प्रश्न का उत्तर देंगे। धन्यवाद।